Hello everyone, welcome to my channel. This is me Reeva Gupta और आज हम डिस्कस करने वाले हैं बायोलॉजी का lesson plan जिसका टॉपिक है human heart. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं lesson plan कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले lesson plan जब आप बनाते हैं तो आपको लिखनी होती है डेट। जिस दिन आप lesson plan पढ़ाने वाले हैं उस दिन की आपको डेट डालनी है, क्लास जिसका आपने टॉपिक लिया है, सब्जेक्ट कौन सा है, ड्यूरेशन कितनी देर का पीरियड होता है वो आपको लिखना होता है, कौन सा पीरियड है ये भी लिखना है। उसके बाद आते हैं हमारे जनरल एम्स। अब जनरल एम्स में आपको पांच एम्स ऐसे लिखने होते हैं जो मतलब कि आप जो स्टूडेंट को ये lesson plan बना के पढ़ा रहे हैं उसमें उनको क्या फ़ायदा होता है, ये आपको lesson plan के जनरल एम्स में लिखना है। तो सबसे पहला जनरल एम है to develop interest in pupil for biology student. Second है to make pupil aware of scientific fact for use in daily life. Third one is to develop scientific attitude in people. Fourth, to develop logical and analytical thinking in students. Then the fifth one is to develop problem solving ability in people. उसके बाद आपको स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स लिखने हैं जिसके लिए आपको एक टेबल बनानी पड़ेगी पड़ेगी जिसमें आपको सीरियल नंबर, then level और ऑब्जेक्टिव्स लिखने हैं। इसमें स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स में आपको छः लेवल्स मिलेंगे और हर एक ऑब्जेक्टिव के लिए आपको सॉरी हर एक लेवल के लिए आपको दो ऑब्जेक्टिव्स लिखने हैं। तो सबसे पहला आता है हमारा नॉलेज लेवल। तो हमने नॉलेज लेवल के लिए दो ऑब्जेक्टिव्स लिखे हैं। इसमें आपको जैसे कि नॉलेज लेवल जो आप lesson plan बना रहे हैं तो उसमें बच्चों के लिए क्या कैसी नॉलेज बढ़ेगी, क्या होगा। अंडरस्टैंडिंग लेवल में कि अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, इसके दो ऑब्जेक्टिव्स लिखने हैं। एप्लीकेशन लेवल में कि आप जो पढ़ा रहे हैं उसको आप अप्लाई क्या करेंगे, ये लिखेंगे यहाँ पे। इसी तरीके से हमारे जो बाकी के हैं लेवल्स वो है analysis level, then synthesis level और उसके बाद आता है हमारा इवैल्यूएशन लेवल। उसके बाद आपको लिखना होता है मटेरियल। अब जब आप lesson plan बना रहे हैं तो आपको क्या क्या मटेरियल की ज़रूरत है, roller board, pointer, chalk, duster and chart paper. Next है आपका प्रीवियस नॉलेज। अब देखिए आप टॉपिक पढ़ा रहे हैं human heart, तो स्टूडेंट्स जो इनको आप पढ़ा रहे हैं उनको कुछ तो नॉलेज होनी चाहिए human heart के बारे में, तभी आप उनको पढ़ा पाएंगे। तो ये प्रीवियस नॉलेज हो गया। उसके बाद आपको बनाना होता है इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस। अब देखिए इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस के लिए आपको भी एक टेबल बनानी पड़ती है जिसमें आपको serial number, pupil teacher activity and student response लिखना होता है। प्यूपल टीचर एक्टिविटी के लिए आपको पांच क्वेश्चंस बनाने हैं। पांच क्वेश्चंस आपको जिग जैग फॉर्मेट में बनाने होते हैं, मतलब इस क्वेश्चन के आंसर से ये वाला क्वेश्चन बने, इसके आंसर से ये वाला क्वेश्चन बने, तो जिग जैग फॉर्मेट में आपको क्वेश्चंस बनाने होते हैं। और जो आपका जो लास्ट वाला क्वेश्चन होता है, मतलब जो लास्ट में आप आंसर क्वेश्चन होता है उसमें जो आपका टॉपिक है human heart वो आना चाहिए। जैसे तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है who is the fastest intelligence being human being is the fastest intelligence being ये स्टूडेंट रिस्पॉन्स है मतलब बच्चों ने आंसर दिया और आपने क्वेश्चन पूछा था। नेक्स्ट टीचर क्वेश्चन पूछेगा what are the main parts of human तो बच्चों ने आंसर दिया the brain kidney liver and heart are the important parts next question है which organ is responsible for blood supply heart is responsible to supply blood उसके बाद है which is the most important organ for a human alive heart is the most organ important organ for a human human alive अब देखिए देखिए आपका जो टॉपिक था वो यहाँ पे आ चुका है। क्या यहाँ से देखिए what you understand by heart अब यहाँ बच्चे तो आंसर दे नहीं पाए तो आपको यहाँ पे फिर टॉपिक इंट्रोड्यूस करना है that student today we will study about topic human heart अब नेक्स्ट आपको बनानी होती है प्रेजेंटेशन पेपर प्रेजेंटेशन टेबल बनानी है। जितने भी आपको टीचिंग पॉइंट्स बताए गए होते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको प्रेजेंटेशन बनानी है। हर एक टीचिंग पॉइंट के लिए आपको जो है प्रेजेंटेशन पेज पूरा तरीके से तैयार करना हो जिसमें आपको teaching point pupil teacher activity student response teaching method material aid और ब्लैक बोर्ड वर्क लिखना होता है। तो चलिए देखते हैं पहला टीचिंग पॉइंट। पहला टीचिंग पॉइंट जो है वो है हमारा हार्ट। अब हमने हार्ट के लिए हमने दो डेवलपमेंटरी क्वेश्चन बनाए। दो डेवलपमेंटरी क्वेश्चन मतलब जब आप टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं तो उससे कुछ रिलेटेड क्वेश्चन आप पहले पूछ लेते हैं, उसके बाद आप बताते हैं कि हम ये वाला टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन हमने पूछा what is the colour of heart the colour of heart is red where is the heart located तो बच्चों को नहीं पता। उसके बाद आपने बोला कि आज हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं हार्ट। उसके बाद आपको पूरा एक्सप्लेनेशन दे देना है हार्ट के बारे में। देखिए ऐसे पूरा एक्सप्लेन कर रखा है, टीचर पूरा जो होता है वो पूरा एक्सप्लेन करता है टॉपिक। उसके बाद आता है टीचिंग मेथड। अब यहाँ पे देखिए डेवलपमेंटरी क्वेश्चन के लिए आप क्वेश्चन आंसर मेथड यूज़ कर रहे हैं और उसके बाद जो है आपने एक्सप्लेन किया है तो आपने एक्सप्लेनेशन मेथड यूज़ किया है। और मटेरियल एड में आपको ये जो है हार्ट जो बना हुआ है आपको एक चार्ट पेपर में बना के लेके जाना है एक्सप्लेन करने के लिए। ब्लैक बोर्ड वर्क में आप जो जो चीज़ें ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं वो यहाँ पे लिखनी है। इसी तरीके के बाकी के भी जो टीचिंग पॉइंट है वो आपको बनाने हैं। देखिए नेक्स्ट हमारा जो टीचिंग पॉइंट आता है वो है हार्ट चैम्बर। अब हार्ट चैम्बर के लिए हमने दो डेवलपमेंटरी क्वेश्चन पूछे, उसके बाद पूरा एक्सप्लेनेशन इस तरीके से दे दिया। इसी तरीके से देखिए इसकी जो है डेवलपमेंटरी क्वेश्चन आपको एक्सप्लेनेशन इस तरीके से देना होता है। फोर्टी फाइव मिनट्स आपके पास होते हैं, उसी अकॉर्डिंग आपको जो है पूरा lesson plan बनाना होता है कि कितनी एक्सप्लेनेशन किस अकॉर्डिंग रखी जाए कि फोर्टी फाइव मिनट्स में आपका सब टीचिंग पॉइंट्स कंप्लीट हो जाए। ये देखिए क्वेश्चन आंसर मेथड था यहाँ पे और एक्सप्लेनेशन मेथड और यहाँ पे मटेरियल एड बना दिया है और ब्लैक बोर्ड वर्क भी ये यहाँ पे।
नेक्स्ट हमारा टीचिंग पॉइंट है स्ट्रक्चर ऑफ human heart. इस human heart के लिए अब आप हमने देखे दो, दो डेवलपमेंटरी क्वेश्चन बना लिए, उसके बाद यहाँ पे पूरा एक्सप्लेनेशन दे दिया। अब डेवलपमेंटरी क्वेश्चन के लिए हमने क्या पूछा, how many chambers of heart, heart has four chambers, what you understand about human heart structure. तो यहाँ पे बच्चों को नहीं पता। उसके बाद आपने बोला कि आज हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चर ऑफ human heart, तो ये हम आपको पूरा एक्सप्लेनेशन दे देना। अब ये यहाँ पे देखिए आपने डेवलपमेंटरी क्वेश्चन जब आप पूछते हैं तो उसी के लिए आपने यहाँ पे क्वेश्चन आंसर मेथड का यूज़ किया है, और एक्सप्लेनेशन जब आप करते हैं तो एक्सप्लेनेशन मेथड का यूज़ किया है। जो आपके उसमें लिखते हैं ना टीचिंग मेथड कौन सा यूज़ किया है वो यहीं से है। ये देखिए पूरा टीचिंग मेथड है, ये यहाँ से देखिए question answer method, explanation method, material aid और ये ब्लैक बोर्ड वर्क हो गया। इसी तरीके से हमारा जो नेक्स्ट टीचिंग पॉइंट है द वेट ऑफ हार्ट, ये भी आपको इसी तरीके से बना लेना है, जिसमें आपको दो डेवलपमेंटरी क्वेश्चन लिखने हैं और एक्सप्लेनेशन बनाना है, मतलब एक्सप्लेन करना है, वो पूरा आपको यहाँ पे लिखना है। अब इसके लिए आपको जो है मटेरियल एड क्या यूज़ किया है वो आपको यहाँ लिखना है, बनाना है, और ये ब्लैक बोर्ड वर्क हो गया। उसके बाद देखिए ब्लैक बोर्ड जो कम हो, ये सब होने के बाद प्रेजेंटेशन, उसके बाद कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन बनाना जिसमें आप पाँच क्वेश्चन आपके टीचिंग पॉइंट से रिलेटेड होना चाहिए, जो आपने टीचिंग पॉइंट पढ़ा है उसी से रिलेटेड। पहला है where is heart located, how many chambers in heart, what is the weight of heart, what is the size of heart and what is the colour of heart. अब ये जो क्वेश्चन आपने पूछे हैं उसका एक्सप्लेनेशन आपको ब्लैक बोर्ड समरी जो होती है उसमें आपको इन सारे क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन यहाँ पे इस तरीके से लिखना होता है। मतलब जिस तरीके से आप ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं ना उसी तरीके से आपको ये ब्लैक कलर का चार्ट पेपर लेना और उसी को कटिंग करके यहाँ पे चिपकाना होता है। लास्ट में देखिए आता है रिकैप्चुलरी क्वेश्चन। रिकैप्चुलरी क्वेश्चन में आपको पाँच क्वेश्चन लेने हैं, जिसमें आप फिल इन द ब्लैंक्स ले लीजिए या ट्रू फॉल्स ले लीजिए, जो भी इस टॉपिक से रिलेटेड हो वो आपको पाँच क्वेश्चन बनाने हैं और उसके आंसर्स बच्चों से ही पूछने हैं। यहाँ पे lesson plan कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद लास्ट में आपको होमवर्क दे देना है। Write brief points on human heart, its shape, size and weight. ये आपने होमवर्क दे दिया, ये जो आपने lesson plan बनाया उसका होमवर्क दे दिया। तो यहीं पे lesson plan हमारा कंप्लीट होता है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ लीजिएगा। और इसी तरीके से मैंने science के और बायोलॉजी के, मैथ्स के lesson plan अपलोड कर रखे हैं। हिंदी में भी मैंने मैथ्स और science के lesson plan अपलोड कर रखे हैं। अगर आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके उसको भी देख सकते हैं। Thank you for watching my video.